Hello friends, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में हम homemade fertilizer बनाएंगे। ये इस्तेमाल की गई चाय पत्ती है जिसे मैंने धो के अच्छे से सुखा लिया है और इस सूखी हुई चाय पत्ती को अब हम एक बोतल के अंदर डालेंगे जिससे हमारा fertilizer तैयार होगा। ये मैंने एक प्लास्टिक की छोटी बोतल ले ली है। अब ये चाय पत्ती हम इसमें डाल देंगे। फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और अपने रिलेटिव्स के साथ भी शेयर कर दीजिएगा प्लीज़। अभी हम इसमें पानी डालेंगे fertilizer बनाने के लिए, लेकिन ध्यान रखिएगा कि बोतल को पूरा नहीं भरना है, उसमें थोड़ी जगह रखनी है हमें। इस बोतल को अब हम पंद्रह दिन के लिए रख देंगे जिससे कि हमारा fertilizer तैयार हो जाएगा। पंद्रह दिन के बाद ही हम इसका यूज़ करेंगे। fertilizer जब पूरी तरह तैयार हो जाएगा बनके। पंद्रह दिन के बाद गाइस हमारा fertilizer बनके तैयार हो गया है। आप देख सकते हो कैसे कलर चेंज हो गया है इसका। और अब ये fertilizer हम अपने पौधों में देने के लिए तैयार हैं। इसमें नाइट्रोजन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इससे प्लांट काफ़ी हेल्थी और बुशी भी होते हैं। अगर फ्लावर प्लांट्स हैं जैसे कि गुड़हल और रोज़, तो उनमें इसे ज़रूर दें। उससे क्या होगा कि आपके प्लांट्स पर फ्लावर बहुत ज़्यादा आएंगे। आप इसे ट्राई एक बार ज़रूर करके देखिएगा, काफ़ी अच्छा रिजल्ट इसका है। आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिए, आपको बहुत अच्छा इसका रिजल्ट मिलेगा। अभी इसे यूज़ करने के लिए मैंने कांच का गिलास लिया है जिसमें हम थोड़ा सा fertilizer ले लेंगे। जितना हम fertilizer लेंगे उससे दस गुना हम इसमें पानी मिला लेंगे। उसके बाद ही हम इसका इस्तेमाल अपने पौधों में करेंगे। हमारा fertilizer रेडी है पौधों में देने के लिए। अब हम इसे एक बार में एक ही पौधे में नहीं देंगे, थोड़ा थोड़ा ही देना है क्योंकि इसमें नाइट्रोजन काफ़ी अच्छी मात्रा में है। तो हम थोड़ा थोड़ा अपने सभी प्लांट्स को दे देंगे fertilizer. महीने में एक बार ज़रूर दें ये fertilizer, या फिर आप चाहे तो पंद्रह दिन में भी दे सकते हैं। काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा इसका देखने को। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।
money plant में इस fertilizer को डालने से money plant में काफ़ी अच्छी ग्रोथ होती है, उसको पत्तों का साइज़ भी बड़ा होता है, पत्तों में चमक भी आती है। तो आप अपने इंडोर और आउटडोर दोनों तरह के प्लांट्स में इसका यूज़ कर सकते हैं। Happy gardening friend.